ये मैंने एक स्वेटर ख़रीदा है, ये readymade sweater लिया है। तो वैसे तो अच्छा स्वेटर है मोटा, मगर इसकी पॉकेट बेकार कपड़े की लगी हुई है। तो आज हम इसकी दूसरा कपड़ा लगा के पॉकेट तैयार करेंगे। तो देखना यह है कि रेडीमेड कपड़े में अगर पॉकेट ख़राब है तो उसको कैसे लगाया जाए। ये इस तरह का कपड़ा है, बेकार लो क्वालिटी का कपड़ा लगा दिया है इन्होंने, और इसमें सिलाई भी निकल रही है, तो हम इसको काट के निकाल देंगे। काट के निकाल के इसमें दूसरा कपड़ा लगा के गर्म कपड़े की इसमें पॉकेट लगाएंगे। हाँ, गर, गर्म कपड़े की इसमें लगाएं तो गर्म कपड़ा हमारे पास ब्लैक कलर में नहीं है, तो इसीलिए एक सिंपल कपड़ा ब्लैक हम बाहर लगाते हुए और गर्म कपड़ा अंदर लगाते हुए इसमें हम पॉकेट लगा देंगे। और जो ये है इसको हम काट के निकाल देंगे। ये बेकार कपड़ा है, ये हमने काट के निकाल दिया है। ये एक इस पर दो चारों तरफ सिलते हुए इसको लगाएंगे। उसके नाप ले लेते हैं हम। ये है चौड़ाई में है छः इंच एक तरफ का, और दूसरी तरफ लंबाई में भी हम इसको छः इंच लेंगे, और दूसरी तरफ का भी छः इंच है। छः इंच चौड़ी और छः इंच लंबाई में लेंगे हम इसको। तो उसको तैयार कर लेते हैं। ये हमने सिंपल कपड़ा ले लिया है एक ब्लैक कलर में। इसमें दोनों तरफ की छः छः इंच करके बारह इंच हो गया। बारह इंच बाई छः इंच का इसमें से हम पीस निकाल लेंगे निशान लगाते हुए। यहाँ पे बारह इंच आ रहा है, इस पे निशान लगा देते हैं। इसको चौड़ाई में भी छः इंच ले लेते हैं। इससे ज़्यादा अगर बड़ी पॉकेट लगानी तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, मगर छः इंच की बहुत होगी इसमें, इसीलिए मैंने ये छः इंच लिया है। इस पर निशान लगाते हुए इसकी यहीं से कटिंग कर लेते हैं। छः इंच है, इससे ज़्यादा हमें नहीं लेना है। इस कपड़े में से भी उसी के बराबर पीस निकाल लेंगे और इन्हें दोनों को जोड़ देंगे। बाहर की तरफ हम ब्लैक रखेंगे और अंदर की तरफ हम ये रेड कलर का गर्म कपड़ा है इसको रखेंगे। तो इसको हम सीधी तरफ रखते हुए ब्लैक को और इधर सिलाई लगा देंगे दो तरफ से। एक तरफ से हमें खुला रहने देना है। इसमें सिलाई लगा देते हैं।
ये दो तरफ़ से हमने सिल दिया है इसको। एक तरफ़ से खुला रहने दिया, इसको सीधा कर लेंगे। इसके कोने सही से निकालते हुए इसको सीधा करने में अब इसको हम पॉकेट में जोड़ देंगे। पॉकेट ले ली मैंने, इसको उल्टा करते हुए अब इसको इसमें जोड़ेंगे। ये एक तरफ़ तो जहाँ से सिलाई का निशान है वहीं से किनारे से लगाते हुए इसको दोनों कपड़ों को पकड़ के इस पर हम गोलाई में सिलाई लगा देंगे। इस तरह इधर घुमा देंगे, फिर इसको इधर लाते हुए ये जो हमने कपड़ा बचाया था एक तरफ हम इससे सिलेंगे। इसको सिलते हुए आगे तक इसको गोलाई में जोड़ देंगे। सही से सिलाई लगाते हुए मजबूत करते हुए इसको गोलाई में जोड़ देनी है। धीरे धीरे सिलना है, कपड़ा कम है इसमें लेने के लिए और सिलाई कहीं से छूटे ना, तो इसलिए धीरे धीरे इसको गोलाई में सिलाई घुमाते हुए ये देखो, ये चारों तरफ मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। जो फालतू कपड़ा है उसको निकाल देंगे काट के। ये इस तरह से पॉकेट बन के तैयार है। आराम से इसमें हाथ आ गया और ये सिल के तैयार है। readymade sweater में ज़्यादातर ऐसी पॉकेट आती हैं। अगर आपको सिलाई करके दूसरी लगानी है तो इस तरह से लगा सकते हैं। ये मैं इसको सीधा करके दिखा देती हूँ, उल्टा करके, सॉरी। ये मैंने बाहर निकाल के अंदर की तरफ गर्म कपड़ा आ गया और बाहर की तरफ सिंपल कपड़ा आ गया है।
तो ये हमारी पॉकेट नई बन के तैयार है। मैंने दोनों में, दोनों तरफ़ इसमें पॉकेट लगा दी है। काफ़ी गहरी बन गई है, हाथ आराम से आ रहा है। आपको मेरा बताया हुआ आइडिया कैसा लगा कमेंट करके बताना। मेरी वीडियो को शेयर करना, लाइक करना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।